photoshop की आज के एपिसोड में बात होने वाली clone stamp tool and clone stamp tool का काम आप है जो देख लो। इनके शॉर्टकट की है एस एंड यहाँ पे जो डॉट आपको देख रहे हैं सर्कल जिस टाइप से मूव हो रही है उस टाइप से आपको दिख रही होगी। एक क्लोन है जो यूज करते हैं। क्लोन मतलब होता है एक दूसरे के एकदम एग्जैक्ट वही इमेजेस, बट यहाँ पर है जो ब्रश चलाता है paints with pixels and other parts of the image, ताकि एक है जो अलग इमेज के पिक्सल्स लेकर के पेंट करता है, एक इमेज है जो क्रिएट करता है, तो इनकी काम यही है। तो यहाँ पर इस पे एंड इस पे तीन फोटेज में लिया हूँ जहाँ के अप्लाई करके मैं बताने वाला हूँ पूरी इनकी डिटेल्स। क्लोन स्टैम्प टूल है जो होती क्या है। शुरू से वीडियोज लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोज को लाइक कीजिएगा। Let's start. यहाँ से अगर मैं स्टार्ट करूँ तो यहाँ पर आप देख लो शुरू में आपको तो नॉर्मली ये हर टूल्स में आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर जैसे ही आप आ जाते हो ब्रशेज के साइज मिलेंगे, जी ब्रशेज कितनी बड़ी रखनी है वो अभी यूज करूँगा तब वो पता चल जाएगी जी कितनी बड़ी रखनी चाहिए नहीं रखनी चाहिए। एंड यहाँ से आप है जो और भी आगे जा कर के पूरी ब्रशेज को देख सकते हो। यहाँ से मॉडल है, ओपासिटी है, वो भी चेंज है, तो आप है जो कर सकते हो इसको जो आप है जो यहाँ से सेटिंग्स के साथ भी इनके डिटेल्स जा सकते हो। तो ब्रशेज में मैंने इनकी डिटेल्स को है जो बात भी करा है। यहाँ पर जैसे आप आ जाओ तो यहाँ पर आपके ब्रशेज की सेटिंग एंड ब्रशेज सेम वहाँ पर देखने को मिल जाती है। यहाँ पर ऐसे करके आप जो जा सकते हो। ब्रशेज की सेटिंग्स है जो कि यहाँ पर देखो फ्लिक्स है, जो एक्स है, वाई है, क्या है, तो यहाँ पर भी आप है जो ब्रशेज को चेंज कर सकते हो। उसी तरीके से आपको मिलेगी हार्डनेस एंड स्मूथनेस। आगे आप बढ़ोगे तो मोड मिल जाती है, जो कि आपको मोड यहाँ पर भी देखने को है जो मिल जाती है। यहाँ पर आप देख लो सॉलिड कलर्स के साथ साथ कुछ यहाँ पर भी मोड्स मिल जाएंगे एंड यहाँ पर भी आप है जो मिल जाएंगे। ये ब्लेंड करने की है, मतलब दोनों लगभग अलग अलग है, बट यहाँ पर आप है जो ये यूज कर सकते हो। सॉरी यहाँ पर है, यहाँ पर आपको मोड मिल जाती है। ये ओपासिटी है, ओपासिटी आप कितनी रख सकते हो ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर भी आप इमेजेस अगर आप यूज करते हो, अगर कोई भी इमेजेस पर आपको काम करनी है तो उसके कंट्रोल जे कर करके एंड दूसरी इमेजेस बना लेना आप, क्योंकि अगर दूसरी इमेजेस रहेगी आपके पास तभी आप है जो यूज कर पाओगे। मतलब कि जे वहाँ फर्स्ट वाली पर आप है जो छोड़ दो जैसे के तैसे एंड सेकेंड वाली पर आप है जो काम करो तो अब आपको दिखेगी कि हाँ इस पर हमें काम करा है। यहाँ पर आपको मिल जाती है ओपासिटी प्रेशर्स, यहाँ पर आगे है जो काम के साथ बात होगी। फ्लो है, फ्लो भी मैंने ये सब बात कर दिया है। अलाइंड है जो यहाँ पर जब पॉइंट्स बनाऊंगा तब आपको बात होगी। एंड करंट लेयर, तो यहाँ पर हमें लेयर्स भी देखना पड़ेगा। ये हमारे पास इमेजेज है, ये हमारे पास इमेजेज है, तो इसके मैं कंट्रोल जे करता हूँ, ठीक। ये हमारी कलर्स, यहाँ से आपको एक लेयर ले लेनी चाहिए। एक लेयर हमने ऊपर में ले लिया है एंड यहाँ से आप जो क्लोन बनाओगे तो वो अप्लाई होगी यहाँ से, इससे इस क्लोन से आपको है जो अप्लाई करनी पड़ेगी। क्लोन आपको यहाँ से सिलेक्ट करने के लिए अगर डायरेक्टली मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो photoshop could not clone pattern ऐसे बिकॉज मतलब कि अल्ट क्लिक करना है, डिफाइन करना है जो पॉइंट्स जो किस है जो सोर्स को लेनी है, ओके कर देनी है। यहाँ से मैं अल्ट क्लिक करता हूँ एंड अल्ट क्लिक करके मैं यहाँ से मैं लेना चाहूँगा, यहाँ से जहाँ से भी आप लेना चाहते हो उस क्लोन को ले सकते हो। एंड यहाँ पर एक चीज़ और है, बस एक क्लोन को दूसरी जगह बना ही नहीं सकते हो, बस ख़त्म भी कर सकते हो वहाँ से। तो यहाँ से मैं डिफाइन करता हूँ होटल को एंड मैं चाहता हूँ कि इस पर अप्लाई करूँ, तो यहाँ पर देखो आप होटल्स को ले लिया एंड ऊपर वाली इमेजेस को भी ख़राब कर दे रहा है, देखो थोड़ी है जो ख़राब कर दिया। तो यहाँ पर एक चीज़ और आपको देखनी है कि जी मेरे को कैसी चाहिए, ओवरले यहाँ पर मोड है एंड वही चीज़ मैं फिर से नॉर्मल करूँगा। तो आप देखो जो कलर है वही कलर्स को ले रखा है, बट यहाँ पर जो देखो डार्कनेस आ रही है साइड में वो यहाँ पर है जो आ रही है, क्योंकि ब्रश को है जो बहुत ध्यान से चलाना होगा। अगर मैं और भी नीचे करके चलाऊँ, यहाँ से मैं चलाऊँ, वहाँ से देखो, क्यों पता है अलाइनमेंट यहाँ पर ऑन है। एंड अलाइनमेंट मैंने बताया था कि जो दूसरी लेयर्स पर है, पहली लेयर्स पर है जो आने के लिए यहाँ पर अनअलाइंड, कंट्रोल जेड। यहाँ पर एक चीज़ और है, यहाँ पर आपको पूछा जाता है कि आप किस लेयर पर काम करना चाहते हो। तो पहले मैं इसको दोहरा देता हूँ, ठीक, ये दोहरा दिया मैंने। एंड यहाँ पर हमारी है जो बनी या नहीं बनी, ये देखो आ गई है, यहाँ पर बन गई है। तो यहाँ पर अगर लेयर्स नहीं लेते हो तो यहाँ से भी आपको पूछा जाएगा सैंपल आपको कहाँ से लेनी है, करंट लेयर है एंड यहाँ पर करंट लेयर से मैंने सैंपल्स को जो कलेक्ट किया है। उसके बाद है करंट एंड बिलो, मतलब कि इसके नीचे की जो लेयर्स है उससे भी आप है जो लेना चाहते हो क्लोन, तो वहाँ से भी आप है जो आसानी से ले सकते हो। बट अगर मैं कहूँगा जो प्रॉपर काम करनी है जिसमें कि जो गलतियाँ ना हो तो करंट लेयर को सिलेक्ट करो एंड ऑल लेयर्स है तो ऑल लेयर्स किसी को भी है जो डिफाइंड है जो कर सकता है। मैं अलाइंड को मैं ऑफ करता हूँ एंड दूसरी पॉइंट्स को मैं बनाने, फिर से मैं यहाँ से पॉइंट बना रहा हूँ, ठीक, एंड यहाँ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक। एंड होटल ब्रशेज को थोड़ी छोटी ही कर लेना क्योंकि यहाँ पर लग रही है कि जो कुछ ज़्यादा बड़ी हो रही है। एंड एच ओ वो हो जाएगी, यहाँ से टी हो जाएगी, ठीक। देखो ऊपर वाली है जो बड़ी आ रही है ना, एंड यहाँ पे देखो, बट एक चीज़ और देखो, जहाँ पे मैं ब्रश चला रहा हूँ तो एल पे चला रहा हूँ ना, तो पुरानी वाली एल पे देखो जहाँ से बनाया है वहाँ पर ये है जो लाइन चल रहे हैं, ठीक। एंड अलग मैं यहाँ पर बनाऊँ होटल, अगर यहाँ पर लिखने की कोशिश करूँ तो मैं यहाँ पर भी है जो लिख सकता हूँ। ये हो जाती है अलाइंड ऑफ करने के बाद। मैं चाह चाहूँ तहाँ है जो लिख सकता हूँ, अगर यहाँ चाहूँ तो यहाँ पर भी मैं है जो डाल सकता हूँ, बट कलर्स आपको ध्यान देनी पड़ेगी। ब्रश अगर छोटी है तो बीच बीच में जो चला करके आप ध्यान दो लोगे तो वहाँ के कलर्स ले लिया ब्लू पे तो थोड़ा मैच नहीं कर रही है, पार्टी काम है जो आप कर सकते हो। अगर मैं अलाइंड को ऑन कर दिया तो यहाँ आने के बाद हमारी होटल नहीं लिखाएगी, पता है होटल जहाँ पर हमारी लिखाई है उसके नीचे की जो भी पार्ट्स है वो बनेगी। अब देखो ये देखो होटल हमने कहाँ से उठाया देखो, वहाँ देखो जहाँ से हमने होटल उठाया शुरू से, उसके नीचे ये छज्जे टाइप के कुछ है, उस चीज़ को ले लिया। एंड उसके नीचे भी यहाँ पर लिखा हुआ है होटल पुरानी वाली में देखो, तो वहाँ से ये कलर्स को ले लिया। ये काम करती है हमारी अलाइंड वाले। एंड सैंपल आपको समझ में आएगी। फ्लो, फ्लो मतलब कि फ्लो जितनी कम रखे हो, अगर मैं फ्लो कम करता हूँ, अलाइंड को मैं ऑफ कर देता हूँ, ठीक, पॉइंट्स हमने यहाँ पर बनाया था। एंड इसी जगह मैं बताता हूँ, फ्लो को और कम कर दूँ क्या, देखो फ्लो देखो आप कहाँ चला गया, ख़त्म ही हो गया। तो एंड ओपासिटी की भी देखो काम, ओपासिटी में आपको क्या देखने को मिलेगा, अगर फ्लो को मैं बढ़ा दूँ तो फ्लो ठीक काम करेगी, एंड ओपासिटी को मैं घटा दूँ तो देखो तो यहाँ पर ओपासिटी मतलब है कि जो लाइट्स कम हो जाएगी, फ्लो में है जो फ्लो जो आसपास की कलर को स्प्रीड करता है एक तरीके से, वो ऑफ हो जाएगी। अलाइंड का मतलब है कि अगर अलाइंड एक बार होटल बना दिया तो उसके नीचे की जो भी चीज़ है उसको बनाते जाएगा। तो पहले ओपासिटी को बढ़ा दो, उसके बाद है जो देख पाओगे। दूसरी इमेज पे मैं चलता हूँ, यहाँ से मैं उठाता हूँ किसी भी चीज़ों को ट्रांसपेरेंट है। एक चीज़ और है कि अगर आप है जो मिटाना चाहते हो तो आप है जो मिटा भी सकते हो। तो यहाँ से मैं चाहूँगा जी इसे मिटा दूँ, तो यहाँ से आसपास की कलर्स को उठाना एंड तब मिटाना। बार बार है जो कलर्स उठाना, नहीं तो आपकी है जो इमेजेज भी है जो ख़राब हो सकती है। ये देखो यहाँ से हमने हटा दिया, आप है जो बाद में खोज भी नहीं पाओगे जी यहाँ पर कुछ थी। देखो यहाँ पर कुछ थी क्या, आसपास के कलर्स को अगर मैच नहीं कर रहा है तो यहाँ पर है जो इस पॉइंट को नहीं उठाओ। लग रही है कि जहाँ से हमारी है जो मैच हो सकती है उस पॉइंट को आप है जो उठा दें। यहाँ से भी अगर लग रही है तो इस पॉइंट्स को आप है ज़रूर है जो उठा सकते हैं, क्या कि आसपास में देखो कलर वहाँ पे चली गई, जहाँ पे हमारी पेपर थी वो चली गई। तो इसको एंड क्लोन की मैं बात करूँ तो क्लोन इसको लेकर के मैं फिर से मैं बता रहा हूँ, इमेजेस को मैं थोड़ी छोटी करता हूँ, जो थोड़ा जितना मैं चलाऊँ उतना ही बने, उससे ज़्यादा है जो बन जाती है तो थोड़ी अगली इमेज है। देखो स्पीड का मतलब क्या होता है, यही होती है स्पीड का मतलब, जो आसपास में है जो बनती जा रही है। एंड अगर मैं आगे जा कर के बनाऊँ, देखो किस चीज़ को मैं बना रहा हूँ, सेम उसी चीज़ को मैं बना रहा हूँ। यहाँ पर अगर खाली जो मैंने किया था ग्लास को, अगर यहाँ पर आगे बनाऊँ तो सेम वही चीज़ को मैं बना रहा हूँ। क्यों? क्योंकि अलाइंड है जो यहाँ पे ऑफ है। देखो अलाइंड ऑफ है एंड अलाइंड ऑफ है तो जहाँ भी मैं काम करूँगा, सबसे पहले यहाँ से पॉइंट उठाया था तो देखना प्लस के आइकन वहीं पे दौड़ेगी, उसके अलावा कहीं पे भी नहीं दौड़ रही है, नहीं नहीं दौड़ रही है। अगर वही चीज़ को मैं अलाइंड करूँ तो देखना इसके आसपास की सभी चीज़ें पे दौड़ेगी। अब है जो अलाइंड को देख लो, ये पहले मेरे को बनाने दो। एंड आसपास में जा रहा हूँ तो देखो इसको भी ले लिया, जो मैंने बनाया था उसे भी ले लिया।
ले लिया। आप बोलोगे कि जो उस टाइम तो आपने करके नहीं दिखाया, जो अभी वाले लिया या नहीं लिया, तो एक बार मैं फिर से अलाइन ले लेता हूँ। अब देखो आप कहाँ ले लिया, वो ब्लैक वाली पे चला गया, चला गया। उसके बावजूद भी अगर मैं उठाता हूँ तो आसपास का ही लेगा, उसके अलावा है जो नहीं लेगा। ये हो जाती है हमारी अलाइंड। एंड जहाँ भी मैं शेप बनाऊंगा जिस टैप को लिया है उसी टैप पर बनाएगा, उसके अलावा कोई भी टैप को है जो नहीं लेगा। तो यहाँ पर मोड अगर मैं चेंज करता हूँ, देखो तो यहाँ पर इस चीज़ को मैं अलाइंड को ऑफ करूँ क्या, यहाँ से पॉइंट लेता हूँ, ठीक, मोड में देख लो डिजॉल्व हो जा रही है। तो यहाँ पर मोड है जो अलग अलग काम करेगी, एक टेक्सचर टाइप की है जो काम करेगी। बस यहाँ पर यही चीज़ रही है। यहाँ पर आप जा सकते हो तो यहाँ से सेटिंग्स भी बहुत सारी है जो देख सकते हो। यहाँ पर आप देख लो प्रेशर साइज है जिसको कि है जो साइज जो ऑन ऑफ यहाँ पर होती है, यहाँ पर आपकी मिल जाती है, जो कि आप यहाँ से देख सकते हो, मोड्स मिल जाती है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी जी यहाँ पर इनकी काम क्या करते हैं कि बस नॉर्मली प्रॉपर्टीज इनकी सेम है, बट इनके सेटिंग्स एंड इनके डिटेल्स में अगर जाना चाहोगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल्स है वो कि आप है जो यहाँ से सेटिंग्स और भी देख सकते हो, एक्स वाई जेड मिल जा रही है। यहाँ से भी आप है जो जा कर के इनकी सेटिंग्स देख सकते हो, अलाइंड है, ये सब है। तो ये सबको अलग अलग से जा सकते हो, तो बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियोज है जो हो जाएगी। मैंने नॉर्मली रफली है जो बता दिया हूँ। एंड अगर आपको काम करनी है तो प्लीज़ यहाँ पर है जो देखते रहना जी क्या काम आ रही है, कहीं नहीं आ रही है, मतलब कि आपको देखना होगा। नहीं नॉर्मली आप है जो ऐसे ही डिटेल्स पर नहीं जाओगे तो यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगी। मैंने तो प्रॉपर्टीज है जो नॉर्मल बता दिया कि आपको यहाँ पर देखो नॉर्मली काम क्या करती है। जो हमने बनाया अलाइंड के साथ जो अप्लाई किया, अलाइंड ऑफ के साथ अप्लाई किया। अगर आप चाहते हो कि जो दूसरी लेयर्स पर अप्लाई करो तो यहाँ पर तो हमने लेयर्स भी बना रखा है, इस पर लो एंड इस पर अप्लाई करो, वो भी हमने करा। देखो यहाँ पर आपको स्पीड की ध्यान देनी है, ओपासिटी की ध्यान देनी है, उसके अलावा ये भी हमारे पास थी। तो आशा है कि जी इस पर भी आप है जो काम जरूर है जो कर सकते हैं। तो यहाँ पर किस चीज़ को उठानी चाहिए वो भी आप है जो पहले पॉइंट कर लो। तो गमला को उठानी है, ठीक, तो गमला को हमने उठा दिया। एंड गमला कहाँ लगानी है, तो यहाँ पर है जो हमने लगा देनी है, ठीक, यहाँ पर हमने गमला लगा देना है। तो बट जगह है देखना कि यहाँ पर है जो मैच करेगी या नहीं मैच करेगी। तो यहाँ पर मैच करेगी तो यहाँ पर अब बना दो, जो गमला लग गई, जहाँ मैच कर रही है वहाँ पर बना दो। देखो सेम गमला का ही पॉइंट उठा रहा है, जहाँ भी मैं बना रहा हूँ गमला का ही वो पॉइंट उठा रहा हूँ। एंड यहाँ पर लैंड ऑफ कर देता हूँ, उसके आगे की चीज़ों को उठाएगा। ये होती है इनकी काम। इनके सेटिंग्स में भी आज जो डिटेलिंग्स में आप है जो जा सकते हो, जो ब्रश कैसे काम करेगी। लेट्स आशा है कि आपको समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आई तो प्लीज़ वीडियो के लिए एक लाइक कर देना। अगर आप इस चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि इसी तरीके के नए नए वीडियोज आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। लेट्स बाय बाय, मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियोज के साथ।